सो हेलो आइस कैसे हैं आप सब और आज इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं आज हमें थोड़े अलग सीन के अंदर आज हमें गाड़ी में और हमने आज बिल्कुल सेट अप बना लिया था आज हम गाड़ी में करेंगे नोट 7 प्रो अंबॉक्स तो भाई स्मार्ट फोन है जिसी अब लोग देखक तो इस बार जिए क्लर फुल डबा दिया और सामने की तरफ में और इदर की साइड में और इदर भी डेडियोट 7 प्रो भाई शॉम्या भाई लाइक ग्रेडियंट कलर है जबके हमारे पस ग्रेडियंट कलर आया नहीं इसका मिला ह पता नहीं पता नहीं स्टोर के अंदर इतनी बड़ीड़ी मची भी थी और लगी और स्पेस ब्लाक हमें मिला इसका कलर यह पीछे को एक स्पेसिकेशन में चेंड है 4GB RAM है 4GB ROM है इसके अंदर 4000 mAh की बैटरी है यह सब Qualcomm Snapdragon 675 प्रोसेसर तो यहां पर इस पहले से उन्हां से खोलेंगे इसको ठीक है ना आपको पता ही है यहां पर इसकी आती है बात तो एक बार आप लोग इसके वास तो यह हमारा वियार सामने Redmi Note 7 Pro जैसी का आप देख सकते हो और इसको पीछे से भी अटायते है कर लगाने कोई फायदा मतलब है नहीं कुछ भी तो यार यह देख आप लोगो फिनिश दो मिल रही है यह मैंने Redmi Note 7 चलाया तो मुझे पता है Redmi Note 7 Pro कैसा होगा तो उसी के तरीके का है बिल्कुल डिजाइन वाइस तो यहां पर कुछ आपको डिफरेंस मिलता नहीं और कुछ नहीं मिलता है नीचे की साइड में यहां पर मैंने समान रख दिया था खुल जा तो यहां पर इसका चार्जर है जो कि भाई फास चार्ज नहीं सपोर्ट करता और यह केबल है बस शौमी आपको पते यह फोनों की अन्बॉक्सिंग विल्कुल सेम होती है इसकी यार सेटिं है गूगल की वेरिफिकेशन फिंगर प्रिंट नहीं चीए वाई हमारे कुछ अभी ओके तो हमारा फोन जा सेट हो गया है मेरे को जार में चीज़ टेस्ट करनी है भी वह यह है इसका क्यामरा जो की 48 मगा पेक्सल वाला है स्नाप्रेकर 675 पॉसर तो है यह अच्छा लेकिन क्यामरा यार उसको टेस्ट करना है गया वो क्या है असली में वह है क्या क्यों कि उसके बारे में लोग क्यों कि तब वह तो यह जैसे अब दखके तो मियु आई 10 जो इसकी सो गाई यहां पर हमारा फोन पड़ा स्नैपी सा लग रहा यार स्टार्टिंग में मैं एक और बढ तो एक बार इसको देखते हैं तो यहां पर मैंने कर दिया है स्लेक्ट और यह टाइम ले रहा है जैसे कर देख सकते हो इसने टाइम लिया हलका सा और उसके बाद अब यह आ गई है हमारी इसके अंदर अलाओ करेंगे से 48 मुगा पिक्सल कि यार मैं यह तो कहुँगो कि हाँ डेप्थ है फोटो के अंदर लेकिन इतना भी नहीं है कि भाई बहुत ही ज्यादा डिटेलिंग है यहाँ पर गनेज जी फोटो कीशते है हमारे बगवान जी की और टेडम भी टच्च्ट है यहाँ पे हुई और यह भी टाइम लगा जी यसी कह आप देख सकते हो और एसके अंदर स्टाट हुआ कि हां डेटेयलिंग तो है वैसे सच मँदृटेयलिंग है है टेटेलिंग है काफी और फोटो जो है लोड होने में टाइम लगा जी तो डेटेलिंग तो है यप टेटेलिंग है यार फोटो गाई यही थे अच्छ की वीडियो भाई फटाबट से नोट 7 के अन्बॉकसिंग और अभी आप लोगो थोड़ी देर के अंदर व्लॉग मिलने सब्सक्राइब लाए तो बाइब लॉक के लिए यार वेट करना जलते आएए अ झाल झाल